सारे के सारे साथियों को नमस्कार, अभिनंदन, स्वागत फिर से एक बार आपका इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की दुनिया में। कैसे हैं सारे के सारे साथी? पूरी की पूरी उम्मीद कि सभी साथी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, शायद पार्टी की पूरी तैयारी कर रहे होंगे, पुराने वाले साल को विदाई और नए साल के आगमन की प्रतीक्षा कर रहे होंगे। तो चलें, आज की क्लास का सिर्फ इतना सा संदेश, छोटा सा संदेश जो लिखा हुआ है, सारे के सारे साथियों को पूरी टीम की तरफ से नए साल के आगमन की हार्दिक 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 शुभकामनाएं। Wish you a happy new year to all of you. पूरी उम्मीद की यह आने वाला 2023 आपके जीवन को खुशियों से भरे। हर साल आता है, हर साल जाता है, हर साल आता है, हर साल जाता है। भगवान करे 2023 में आपको वो सब मिले जो आपका दिल चाहता है। तो इस उम्मीद के साथ आपके परिवार के, स्वयं के, सभी के सपने पूरे हों, ऐसी हमारी विशेष और आप सारे के सारे साथियों के लिए आशीर्वाद है। पूरी उम्मीद की जो 2022 गुजरा, बहुत सारे साथियों के लिए अच्छे लम्हे, कुछ एक साथियों के लिए कड़वे लम्हे लेकर आया, देकर गया, बट अब वो जा चुका। एक अच्छी बात किसी विद्वान ने कही है कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए ज़्यादा बेहतर है स्टेप बाय स्टेप आप आगे बढ़ते रहें। बोले तो लगातार सीधा ही अपन ख्वाब देखते हैं कि मैं डायरेक्टली ऊपर की मंजिल पर पहुंच जाऊंगा, ऐसा नहीं होता। स्टेप बाय स्टेप ख्वाब देखते रहें और आगे बढ़ते रहें, एक बात। दूसरी बात, जीवन में आगे बढ़ने के लिए जरूरी है कि पुराना वाला सब कुछ भूल जाए। जो अच्छा हुआ है उसको भी भूल जाएं, क्योंकि कई बार ये आपको ओवर कॉन्फिडेंस में ले जाता है। और यदि बुरा हुआ है उसको तो कतई याद ना करें, क्योंकि यह आपको जिंदगी में आगे बढ़ने से रोकता है। तो पुराने साल की जर्नी या पुराने साल से सबक लेते हुए नए साल में आप फॉरवर्ड देखें और अपने सपनों को साकार करने का पूरा का पूरा सार्थक प्रयास करें। ऐसी मेरी आप सारे के सारे साथी ऑनलाइन, ऑफलाइन या सारे नर्सिंग जगत के साथियों के लिए दुआ और कामना है। तो सारे की सारी नर्सिंग फैटर्निटी, इवन then सारे के सारे संसारिक लोगों के लिए ऐसी दुआ और कामना कि 2023 आप सभी के जीवन में खुशियां भरे। जिन साथियों ने इस गुजरे हुए या जाने वाले साल में जो जो प्रण लिए और बाई चांस किसी कारणवश वो अधूरे रह गए, तो इस साल आपको भरपूर जोर लगाना है। इतना जोर लगाना है कि आपको सफलता मिले।
बट ये भी ध्यान रखना है कि जल्दी से जल्दी मिले। पूरी दुआ है कि सफलता आप सभी को मिलेगी ही मिलेगी, बट कोशिश अपन को ये करनी है जितना जल्दी से जल्दी मिले उतना अपने लिए बेहतर होगा। तो बस इसी विशेष के साथ मैं यही कहना चाहूंगा कि आप सारे के सारे साथियों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। जोर लगाते रहें, मेहनत करते रहें, आपके ख्वाब एक दिन हकीकत में जरूर बदलेंगे। जिस दिन बदलेंगे उस दिन आपको महसूस होगा कि मैंने जीवन का वो सुख प्राप्त कर लिया जिसके लिए भगवान ने मुझे पैदा किया था। और पूरी उम्मीद कि 2023 आपके सारे सुखों को भरने वाला साल होगा। आपको भगवान वो सारी की सारी खुशियां इस साल में दे जिनकी कल्पना आप लंबे समय से करते आए। तो इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देना चाहूंगा। <clears throat> चार शब्द आप साथियों के लिए कि जीवन में अपन आगे बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, बहुत सारे अप एंड डाउन आते हैं। तो एक बहुत पुराना वर्ड कि किस्मत से ज्यादा और समय से पहले अपन को नहीं मिलता। तो एक चीज है जिसका जिंदगी भर अपन को सहारा लेना पड़ता है और उसका नाम है पेशेंस। आप पेशेंस रखें, आने वाले भविष्य में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपका इंतजार कर रही है। ये पेशेंस बहुत जरूरी है। कई बार इंसान पेशेंस नहीं रख पाता तो मंजिल को बीच में ही छोड़ जाता है, टूट जाता है, बिखर जाता है और वो दूसरे फील्ड में डाइवर्ट हो जाता है। अच्छा, दूसरे फील्ड में दो चार साल डाइवर्ट होने के बाद वापस से वो सोचता है कि मैं ऐसा कर लेता, बट समय जा चुका होता है, क्योंकि समय कभी किसी का इंतजार नहीं करता। तो आपको अंतिम समय तक लड़ना है और अपने सपनों को हर हाल में पूरा करके दिखाना है। उसमें एक और नई चीज जोड़ रहा हूं मैं, पेशेंस जरूर बनाए रखें, क्योंकि यह भी जीवन में आगे बढ़ने के लिए जरूरी है। कई कई बार पेशेंस के सहारे से बहुत सारे मुकाम जो असंभव लगते हैं वो संभव हो जाते हैं। तो इसी पेशेंस पर आप साथियों के लिए नए साल की विशेष के साथ दो लाइनें मेरी तरफ से कि पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है, पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है, ढल जाए जो सूरज तो निकलने में वक्त लगता है, ढल जाए जो सूरज तो निकलने में वक्त लगता है। थोड़ा धीरज रख और थोड़ा जोर लगा, थोड़ा धीरज रख और थोड़ा और जोर लगा, किस्मत में लगे जंग के दरवाजे को खुलने में वक्त लगता है, किस्मत में लगे जंग के दरवाजे को खुलने में वक्त लगता है। तूने जो सोचा है वो सब कुछ होकर रहेगा, तूने जो सोचा है वो सब कुछ होकर रहेगा, क्योंकि गरजे जब बादल तो बरसने में वक्त लगता है। तो आप निश्चित तौर पर बरसेंगे और ऐसा बरसेंगे कि सारा जमाना आपको देखता रहेगा, वाहवाही करता रहेगा। ऐसी और दुआ और कामनाओं के साथ आप सारे के सारे साथियों को इस नए साल की मेरी तरफ से, पूरी टीम की तरफ से, नर्सिंग फैटर्निटी को इस नए साल की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आप स्वस्थ रहें, परिवार स्वस्थ रहे और ये 2023 आपके जीवन में सारी खुशियां भरे जो अभी तक आपको नहीं मिली हैं, जिनको मिल चुकी हैं वो उन खुशियों को और ज्यादा बढ़ाएं। तो wish you a very happy new year to all of you. बहुत बहुत thank you, thanks to all.